नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
फरवरी तक भारत बायोटेक लॉन्च कर सकता है वैक्सीन। कोरोना महामारी लगातार बढ़ती जा रही है। इस वक्त पूरी दुनिया को कोरोना वैक्सीन का इंतजार है। एक वरिष्ठ वैज्ञानिक ने बताया कि भारत सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का रिजल्ट बेहतर पाया गया है। वैक्सीन का ट्रायल अंतिम चरण में है। सब कुछ ठीक रहा तो फरवरी की शुरुआत में वैक्सीन आ सकती है। आईसीएमआर के साथ मिलकर भारत बायोटेक कोवैक्सीन कोरोना की वैक्सीन का निर्माण कर रही है। भारत बायोटेक ने उम्मीद जताई है कि वैक्सीन अगले साल दूसरी तिमाही में लॉन्च हो जाएगी। 10 नवंबर से 12 पूजा स्पेशल ट्रेन झारखंड के लिए। दीपावली और छठ को देखते हुए पूर्व मध्य रेलवे ने छह जोड़ी पूजा स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा की है। ये पूजा स्पेशल ट्रेन रांची से पटना, धनबाद, बरकाखाना समेत अन्य शहरों के लिए चलेगी। बता दें कि पूजा स्पेशल ट्रेन दीपावली और छठों में यात्रियों के अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए 10 नवंबर 2020 से 2 दिसंबर 2020 तक चलाएगी। पूजा स्पेशल ट्रेनों में Dhanbad Patna Puja special train, Barkakhana Patna Puja special train, Ranchi Patna Puja special train, Patna Singrauli Puja special train, Manihari Jaynagar Puja special train, Rajendra Nagar terminal Durga Puja special train आदि सम्मिलित हैं। महाराष्ट्र केरल की राह पर झारखंड, हेमंत सरकार ने सीबीआई से वापस ली सामान्य सहमति। पश्चिम बंगाल, राजस्थान, सिक्किम, त्रिपुरा, केरल और छत्तीसगढ़ के बाद झारखंड सरकार ने भी राज्य में जांच के लिए सीबीआई को दी गई आम सहमति वापस ले ली है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्वीट करके यह जानकारी दी है कि इस संबंध में गुरुवार को अधिसूचना जारी कर दी गई। बता दें कि झारखंड सरकार के गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने अधिसूचना जारी करते हुए कहा कि दिल्ली विशेष पुलिस प्रतिष्ठान के सदस्यों को एक कानून के तहत राज्य में शक्तियों और न्याय क्षेत्र के इस्तेमाल की सहमति को वापस लेने संबंधित आदेश जारी कर दिया गया है। इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल परीक्षा आज से। इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल की परीक्षा शुक्रवार 6 नवंबर से शुरू होगी। यह परीक्षा 13 नवंबर तक चलेगी। बता दें कि इसमें उनतीस हज़ार तीन सौ परीक्षार्थी सम्मिलित होंगे। इसके लिए राज्य भर में एक सौ तैंतालीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। छात्रवृत्ति घोटाले में कार्रवाई कर केंद्र ने मांगी रिपोर्ट। झारखंड में अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति घोटाले मामले में केंद्र अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने राज्य सरकार से जांच और दोषियों पर कार्रवाई कर रिपोर्ट मांगी है। अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के सचिव पीके दास ने मुख्य सचिव सुखदेव सिंह को इसके लिए पत्र लिखा है। उन्होंने स्पष्ट कहा है कि छात्रवृत्ति घोटाले की जल्द से जल्द जांच कर और दोषियों पर कार्रवाई कर रिपोर्ट मंत्रालय को उपलब्ध कराए।
जैक बोर्ड सिलेबस में बदलाव, सीएम हेमंत की मिली मंजूरी। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पहली से बारहवीं तक के संशोधित सिलेबस को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंजूरी दे दी है। सिलेबस में चालीस फीसदी की कटौती की गई है। बता दें कि इसमें कई बदलाव किए गए हैं। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग की ओर से शुक्रवार को संशोधित सिलेबस जारी कर दिया जाएगा। रांची में खुला एनआईए का कार्यालय। राष्ट्रीय जांच एजेंसी का कार्यालय रांची में गुरुवार को खोला गया। एनआईए डीजी योगेश चंद्र मोदी ने एनआईए कार्यालय का उद्घाटन किया। उद्घाटन के मौके पर झारखंड के डीजीपी एमवी राव और एनआईए के आईजी आशीष बत्रा सहित कई वरीय अधिकारी मौजूद थे। बता दें कि उद्घाटन के बाद एनआईए डीजी योगेश चंद्र मोदी ने रांची एनआईए के द्वारा अनुसंधान कांडों की जानकारी ली। अर्नब गोस्वामी गिरफ्तारी विरोध में कैंडल जलाया। मुंबई पुलिस द्वारा रिपब्लिक भारत के संपादक अर्नब गोस्वामी गिरफ्तारी के विरोध में भाजपा के जिला अध्यक्ष चंद्रशेखर गुप्ता के नेतृत्व में गुरुवार शाम शहर के नेताजी चौक में भाजपाइयों ने प्रदर्शन किया। इस दौरान महाराष्ट्र सरकार के इस घृणित कार्य को संविधान के चौथे स्तंभ पर हमला करार देते हुए उद्धव ठाकरे सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। नशा के खिलाफ अभियान में पाँच दिनों में 120 लोग गिरफ्तार। झारखंड में नशा के सौदागरों के खिलाफ राज्य पुलिस मुख्यालय की ओर से लगातार अभियान चलाया जा रहा है। डीजीपी एमवी राव के निर्देश पर यह अभियान शुरू किया गया है। झारखंड पुलिस प्रवक्ता सह आईजी अभियान साकेत कुमार सिंह ने गुरुवार को बताया कि 1 नवंबर से 5 नवंबर तक नशा के खिलाफ चलाए गए विशेष अभियान में राज्य के 24 जिले से चौरानवे हजार नौ सौ आठ किलो जवा महुआ जब्त किया गया, जबकि चौदह हजार एक सौ पंद्रह लीटर देसी शराब जब्त किए गए। उन्होंने बताया कि अब तक 123 लोग गिरफ्तार भी किए गए हैं। सीआरपीएफ के आईजी ने हजारीबाग व चतरा का किया दौरा। नक्सल उन्मूलन अभियान में पुलिस के साथ मिलकर सहयोग कर रहे सीआरपीएफ की रणनीति की जानकारी लेने के लिए बल के आईजी महेश्वर दयाल ने गुरुवार को हजारीबाग व चतरा जिला का दौरा किया। महेश्वर दयाल ने न केवल हजारीबाग स्थित सीआरपीएफ के बाईसवीं बटालियन के अधिकारियों से मिले, बल्कि चतरा के राजपुर में नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में मौजूद सीआरपीएफ के पोस्ट पर पहुंचकर वहां की वास्तु स्थिति की जानकारी भी ली। झारखंड में 355 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से निन्यानवे, धनबाद चौंतीस, बोकारो तीस, देवघर छब्बीस, पूर्वी सिंहभूम छब्बीस, पश्चिमी सिंहभूम इक्कीस, गोड्डा चौदह, खूंटी तेरह, गढ़वा बारह, सिमडेगा ग्यारह, गुमला दस, रामगढ़ दस, सरायकेला आठ, जामताड़ा सात, कोडरमा सात, पलामू सात, दुमका चार, हजारीबाग चार, लोहरदगा चार, चतरा तीन, पाकुड़ दो, गिरिडीह एक, लातेहार एक व साहेबगंज से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख तीन हजार पाँच सौ तैंतालीस है, जबकि संतानवे हजार नौ सौ चौंसठ लोग स्वस्थ हुए, आठ सौ चौरानवे की मृत्यु हो गई।
भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चौरासी लाख ग्यारह हजार चौंतीस है, जबकि सतहत्तर लाख चौंसठ हजार सात सौ तिहत्तर लोग स्वस्थ हुए और एक लाख पच्चीस हजार उनतीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस सैंतालीस हजार छः सौ अट्ठाईस मिले हैं, जबकि चौवन हजार एक सौ तैंतीस लोग स्वस्थ हुए हैं। भारत में इस समय एक्टिव केस पाँच लाख उन्नीस हजार पाँच सौ सात है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस छियालीस सौ पचासी है। स्वास्थ्य मंत्री ने गोड्डा में प्राथमिक चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन किया। गोड्डा के पोडया हाट के देवदार में चिकित्सा विभाग द्वारा प्राथमिक चिकित्सा केंद्र भवन का उद्घाटन गुरुवार को सूबे के स्वास्थ्य, चिकित्सा एवं परिवार कल्याण मंत्री बन्ना गुप्ता ने किया। मौके पर सभा को संबोधित करते हुए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि यह सरकार जनता के लिए बनी हुई है, सरकार इसलिए उनके साथ विश्वासघात नहीं करेगी। सरकारी विद्यालयों में शिक्षा का स्तर बढ़ाने का गंभीर प्रयास जरूरी, खूंटी उपायुक्त। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में गुरुवार को आयोजित बैठक में शिक्षा विभाग के कार्यों की समीक्षा की गई। बैठक के दौरान उपायुक्त ने कहा कि वर्तमान समय की आवश्यकता है कि हम सब मिलकर सरकारी विद्यालयों में शिक्षा के स्तर को बढ़ाने के सार्थक प्रयास करें। शत प्रतिशत किसानों को केसीसी का लाभ दे धनबाद उपायुक्त। धनबाद उपायुक्त उमाशंकर सिंह ने गुरुवार को पीएम किसान योजना की समीक्षा की। इस अवसर पर उन्होंने पीएम किसान योजना से आच्छादित शत प्रतिशत किसानों को केसीसी का लाभ देने का निर्देश दिया। किसानों से केसीसी आवेदन पत्र स्वीकार करने में रुचि नहीं लेने के कारण उपायुक्त ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की कड़ी शब्दों में निंदा की। केबीसी में रांची की नाजिया ने जीते एक करोड़। बॉलीवुड अभिनेता अमिताभ बच्चन द्वारा सोनी टीवी पर प्रसारित किए जा रहे गेम शो कौन बनेगा करोड़पति को इस सीजन का पहला करोड़पति मिल गया है। बता दें कि झारखंड की राजधानी रांची के डोरंडा पारसोली की नाजिया नसीम ने कौन बनेगा करोड़पति में एक करोड़ रुपए जीत लिए हैं। नाजिया का मायका डोरंडा में है और उनकी ससुराल भिलाई छत्तीसगढ़ में है। रांची विश्वविद्यालय में युवा महोत्सव कराने की तैयारी। रांची विश्वविद्यालय दिसंबर में इंटर कॉलेज युवा महोत्सव आयोजन करने का मन बना रहा है। विश्वविद्यालय ने अपना सांस्कृतिक और खेल कूद कैलेंडर तैयार कर लिया है, जिसे निर्मला कॉलेज को उपलब्ध करा दिया गया है। बता दें कि सरकार की ओर से अनुमति मिलने के बाद कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। किसान विरोध कानून के खिलाफ चक्का जाम। केंद्र सरकार द्वारा पारित कृषि कानून के खिलाफ अखिल भारतीय किसान समन्वय संघर्ष समिति के आह्वान पर देशव्यापी चक्का जाम के तहत झारखंड राज्य किसान सभा के द्वारा राहे प्रखंड के डुंगरूडीह गांव के समीप सिल्ली राहे सड़क को जाम किया गया। मुख्य वक्ता के रूप में झारखंड राज्य किसान सभा के उपाध्यक्ष सह संयोजक सुफल महतो ने कहा कि किसान विरोधी तीनों कानून के खिलाफ पाँच नवंबर का देशव्यापी चक्का जाम ऐतिहासिक रहा।
सरना धर्म कोड को लेकर विशेष सत्र 11 को। झारखंड के इतिहास में पहली बार सरना धर्म कोड को लेकर 11 नवंबर को विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया गया है। हेमंत सोरेन सरकार ने सरना धर्म कोड की मांग को लेकर गंभीरता दिखाई है। झारखंड के आदिवासियों की प्रमुख मांगों में से ये महत्वपूर्ण मांग है। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने ट्वीट कर कहा कि सरना धर्म कोड से आदिवासी को नई पहचान मिलेगी। झारखंड के गांवों में लगेगी मोबाइल लोक अदालत। झारखंड के गांवों में एक बार फिर से मोबाइल लोक अदालत लगेगी। विवादों की सुनवाई करने के बाद तत्काल उसे निपटाया भी जाएगा। बता दें कि विवाद निपटाने के लिए डालसा के वकील और पारा लीगल वॉलेंटियर भी मौजूद रहेंगे। मोबाइल लोक अदालत लगाने के लिए हर जिले में टीम बनेगी। नियोजन नीति पर सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से मांगा समय। झारखंड सरकार की नियोजन नीति के तहत अधिसूचित जिलों में हुई शिक्षकों की नियुक्ति के मामले में दाखिला याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान झारखंड सरकार ने जवाब दाखिल करने के लिए समय देने की गुहार लगाई, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया और मामले की सुनवाई नवंबर के अंतिम सप्ताह में निर्धारित की है। धन्यवाद।